जो बाकी ग्लोबल सेंट्रल बैंक्स ने भी किया है कल आधा आधा परसेंट, और कहा भी क्रिस्टीन लगार्ड जो ईसीबी की प्रेसिडेंट है उन्होंने भी कहा कि ठीक है हम थोड़ा फेड के पीछे हैं बट हम भी इतनी अग्रेसिवली ही रेट्स बढ़ाने वाले हैं, हमने भी इनिशियली थोड़ा इन्फ्लेशन की एस्टिमेट्स में गलती करी जो अब हम सुधार रहे हैं।
देखो दीप, मार्केट के इन्वेस्टर और ट्रेडर में और सेंट्रल बैंक के गवर्नर में या चेयरमैन में बहुत फर्क होता है, बहुत फर्क होता है, सोच में बहुत फर्क होता है।
हम्म। हम्म। अच्छा, हम्म। जी।
एक ट्रेडर को क्या चाहिए, 7.3 की जगह 7.1 आ गया, सौ हजार पॉइंट डाउ ऊपर कर देते हैं।
हम्म। हम्म। यस।
उसका काम खाली 20 बेसिस पॉइंट का ही है, है ना, और एक ही दिन का है।
यस, करेक्ट, एक ही दिन का,
फेड चेयरमैन को भाई साहब 9% से 2% लाना है, उनका काम बड़ा है।
करेक्ट, बहुत बड़ा है। हम्म।
आरबीआई गवर्नर साहब को 4% लाना है 8% से, उनका काम बड़ा है।
जी जी।
तो चाहे वो ईसीबी के प्रेसिडेंट बोले, फेड के चेयरमैन बोले, आरबीआई गवर्नर बोले, उनका व्यू अलग है।
हम्म। राइट।
रोज ट्रेड करने वाले और इन्वेस्टमेंट करने वाले अलग तरीके से देखते हैं, उनको तो एक वो ट्रिगर चाहिए, ठीक है।
हम्म। राइट, राइट।
20 बेसिस पॉइंट, अब मुझे एक चीज बताओ, अगर 20 बेसिस पॉइंट बढ़ जाए इन्फ्लेशन, 7.3 की जगह 7.1 आया, 7.5 आ जाता तो कौन सा एकदम पहाड़ टूट जाता, और 7.1 आ गया तो कौन सा डांस करना है, करेक्ट भाई।
जी। हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
अभी तक तो उनकी लिमिट है, इसलिए जो भी ईसीबी प्रेसिडेंट बोले, बैंक ऑफ इंग्लैंड बोले, फेड चेयरमैन बोले, तो सही बोल रहे हैं, गलत नहीं बोल रहे हैं।
हम्म। हाँ,
अब हम कुछ और सुनना चाहते हैं तेजी के मूड में तो, तो हमारा हमारी एक्सपेक्टेशन है ना।
करेक्ट सर।
और अगर हम 20 बेसिस पॉइंट उम्मीद से कम आने पर हम कूदने लगे तो वो हमारी इच्छा है, उसमें फेड चेयरमैन क्या करेगा।
हम्म।
सो I think उनका रिएक्शन गलत नहीं है, उनका स्टेटमेंट गलत नहीं है। अगर उन्हें नहीं कॉन्फिडेंस आ रहा अभी भी तो उनके अपने कारण है।
हम्म। समझ,
आप कैसे कह सकते हो मुझे कॉन्फिडेंस आ रहा है इसलिए जेरोमी पावेल साहब को बोलना चाहिए कि कॉन्फिडेंट हूं मैं, क्योंकि मैं चाहता हूं या मुझे कॉन्फिडेंस है।
क्योंकि मैं चाहता हूँ ये। हाँ।
हाँ, हम उस बात पे डिबेट कर सकते हैं कि हम जो सोच रहे हैं वैसा शायद वो नहीं सोच रहे हैं, लेकिन I think अभी भी रास्ता लंबा तय करना है।
हम्म। लंबा तय करना है,
तो 7% से 5% की राह आसान नहीं होती।
बिल्कुल।
9 से 7% आने में ही आप देखिए कितना टाइम लगा है, कितने रेट हाइक करने पड़े, कितना कुछ किया।
हम्म। यस सर,
तो सारे सेंट्रल बैंक्स की तरफ से जो अभी भी सावधानी के संकेत हैं, उससे अपने मतलब एक ही चीज का निकालना है कि 2023 ग्लोबल मार्केट्स के लिहाज से कम से कम फर्स्ट हाफ तो चुनौती भरा रहेगा कि सेंट्रल बैंक सारी सिचुएशन को संभाल पाते नहीं।
चुनौती भरे रहे
देखिए, अब तक पिछले दो बार 2008 और 2020 में सेंट्रल बैंक्स के सामने जो चुनौती आई इकोनॉमी को बचाने की, दोनों बार इकोनॉमी को बचाने की चुनौती आई।
जी, आई थी।
2008 में सब प्राइम संकट हुआ था, 2020 में कोविड।
हम्म। यस।
उन्होंने 2008 में एक नया फॉर्मूला ढूंढा कि सारी बीमारियों का इलाज पैसा है, ठीक है, चलो मंदी आई पैसा डालो, लिक्विडिटी डालो, बॉन्ड खरीदो, क्रेडिट मार्केट को लिक्विड रखो।
हम्म। पैसा है,
2008 की मंदी से बाहर निकल गए।
आ गया।
उस समय थोड़ा टाइम लगा था क्योंकि ये एक्सपेरिमेंट पहली बार किया था, वो एक्सपेरिमेंट सफल रहा, दूसरी बार दबा कर किया कोविड में।
जी। इमीडिएटली।
ओ मतलब न सिर्फ सिस्टम में पैसा डालो, लोगों के बैंक अकाउंट में भी डालो, बांटो डॉलर्स, ठीक है, वो फॉर्मूला।
यस, करो। हम्म, बिल्कुल
अब उसके साइड इफेक्ट जो है, देखो मिठाई सबको अच्छी लगती है लेकिन कितनी खाएंगे, ज्यादा खाएंगे तो शुगर भी होगी ना।
होगी,
ये अमेरिका में जो हुआ वो शुगर हुई है, ठीक है।
शुगर हुई है।
अब आपके पास लिक्विडिटी जरूरत से ज्यादा हो गई और अब आपका इन्फ्लेशन बढ़ गया।
हम्म हम्म
अब इन्फ्लेशन को काबू में लाने के लिए जो फॉर्मूला पुराना वाला है वही वाला लगा रहे हैं, ब्याज दरें बढ़ाओ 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 जोर से बढ़ाओ।
हम्म राइट।
सो I think ये सारी प्रोसेस में थोड़ा सा समय लगेगा। तो अगले चार छः महीने जो है फर्स्ट हाफ 2023 का, इस लिहाज से सारे सेंट्रल बैंकर्स की नींद हराम करके रखेगा, क्योंकि उनको लाना ही पड़ेगा।
हम्म
अगर हम ये सोचे हैं कि फेड वापस ब्याज दरें बढ़ा, ब्याज दरें बढ़ाना कम कब खत्म कर देगा, घटाना कब शुरू करेगा, जब तक चार परसेंट इन्फ्लेशन ना आए तब तक वो सोचेंगे भी नहीं इस बारे में।
हम्म
और अभी भी आप सात पे हो, सात से चार आना है, तीन आना है, दो आएगा शायद तब घटाना शुरू करेंगे, लंबा रास्ता है।
लंबा रास्ता है।
हाँ, तो ऐसा आसान काम नहीं है। बाजार अपनी जगह, इकोनॉमी अपनी जगह, थोड़ा सावधानी वाले संकेत तो अभी भी वहां से है। इमीडिएटली बाजार के लिए चिंता की, आज टेंशन की बात नहीं। जो पैनिक 800 पॉइंट देख के जिन लोगों को रात को नींद नहीं है उनको रिलीफ दे दूं। कल हम काफी कुछ गिर चुके हैं जिसका हम थोड़ी देर में विश्लेषण करें।
वही।